जे हिंदोस्तो स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम देकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर भहुत ही महत्तपूर्ण कौस्चन आंसर यहाँ पर जीवन परिचे लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर लीलधर जगुडी जी का तो वीडियो को पूरा अवस्य देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें वह जादा से जादा वीडियो को सियर करें मौर सेल पिट Müस्टेडी क्लासले डाउंलूड करने जहां पर आपके लिए हिंद्री साहित का संपर्णोर्ल कोर्स हिंद्री साहित की डेस्टा आपके लिए शास हिरु पूर प्लब्धे बहुत ही कम दाम में यहां पर आपको 2020 टेस्टा सम पूरा याप आप अबस्ते जु आपको यहाँ पर बताना है, बताईए, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है, वह आपका राइट आंसर यहाँ पर C, यानि की नई कवीता सही आंसर होगा, कॉस्चन नमबर दो पूँचा है, लीलाधर जगुडी को किस काब्बे के लिए साहित अकादमी पुरुषकार दिया गया, भत्तपुन कॉस्चन आपसे इहाँ पर पूँचा गया है, तो भै कौन सा काब्बे है, अनुवाव की आकास में चांद जितनी लोग उतनी प्रेम न साहित अकादमी पुरुषकार दिया गया था, किस वर्स दिया गया था, यह बताना है, कॉस्चन नमबर तीन है, और तीन का सही आंसर है भी, यानि की 1997, आपका सही आंसर है, 1997 को साहित अकादमी पुरुषकार मिला था, लीलाधर जगुडी जी को, लीलाधर जगुडी जी क को ब्यास सम्मान किस वर्स दिया गया था यह बताना है 2018 में 2019 में 2016 में 2017 में तो question number आपका यहां पर है चार और चार का राइट आंसर है 2018 यानि कि विकल्ब नंबर एक आपका सही आंसर होगा question number पांच पूचा है लील अधर जगुड़ी को किस काप्वी के लिए ब्यास सम्मान दिया गया था अनुभव के आकास में चांद जितने लोग उतने प्रेम नाटक जारी है इस यात्रा में तो किस काप्वी के लिए इनको ब्यास सम्मान दिया गया था तो राइट आंसर है आपका यहाँ पर नाटक जारी है विकल्ब नंबर आपका सी राइट आंसर होगा लीला था जगुली जी का जन्म कहां हुआ था? कॉस्चन नंबर छे है और छे का राइट आंसर बताना है दो विकल्ब आपके यहाँ पर दिये गये हैं और आपका सही आंसर है बिलकुल सही आंसर होगा दंगड टिहरी गडवाल उत्रा खंड में इनका जन्म हुआ था तो जन्म कब हुआ था बताए तो आपका यहाँ पर सही आंसर है कॉस्चन नंबर आपसे इहां पर साथ पूचा है विकल्ब नंबर एक राइट आंसर है 1940 इसट भी में इनका जन्म हुआ था लील धर जगुली जी का कॉस्चन नंबर आपका आठ पूचा लील धर जगुली का प्रिथम काप्वे कौन सा है इनका प्रिथम काप्वे आपसे पूँचा है बताईए तो इनका प्रिथम काप्वे माना जाता है कौन सा विकल्ब नंबर एक यानकी संख मुखी सिखरों पर इनका प्रिथम काप्वे माना जाता है बिल्कुल सही आंसरों का विकल्ब नंबर ए अंगला कॉस्चन है इनमें से कौन सा काब्बे लीला धर जगुडी का नहीं है देखे नहीं पूछाए आप से यहाँ पर तो नहीं में बताने हैं बताए कौन सा काब्बे लीला धर जगुडी का नहीं है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बलराम के हजारों नाम ये जो है राइट आंसर है डी सही आंसर होगा लीला धर जगुडी का नाटक है कौन सा है एक और अजनभी जादू का कालीन तीन कैदें पांच बेटे कॉस्चन नमबर दस और दस का सही आंसर बताना है तो लीला धर जगुडी का नाटक कौन सा है तो बिलकुल सही राइट आंसर है पांच बेटे विकल्प नमबर सी आपका सही आंसर होगा कॉस्चन आपका यहाँ पर 11 वा कॉस्चन क्या पूंचा गया है तो देख लेते हैं नाटक जारी है काब्बे का पिरकासन वर्स आपके लिए अहाँ पर बताना है बताईए नाटक जारी है काब्बे का पिरकासन वर्स से कब हुआ तो सही आंसर है 11 का एक सही आंसर होगा 1972 में रात अभी भी मौजूद है काब्बे का पिरकासन कब हुआ question number 12 है, रात अभी भी है, काब्बे का प्रकासन आपको बताना है, रात अभी भी मौझूद है, काब्बे का प्रकासन पूँचा है, question number 12 है, और सही answer है, 1976 इस भी right answer होगा, इनमें से कौन सा काब्बे लीला धर जगुली का नहीं है, नहीं पूँचा है, आप से यहां पर भी, बताएं नहीं है, कौन सा काब्बे लीला धर जगुली का नहीं है, तो 13 का सही answer है, आपका विकल्प नमबर यहां पर C, A क्या है, एक और आकास की खोज विकल्प नमबर C, आपका सही answer होगा, question number आप से 14 पूँचा है, घबराय हुए सब्दे, काब्बे का प्रकासन, कब question number 14 में बताना है, घबराय हुए सब्दे, काब्बे का प्रकासन, 1981, 1982, 1985, 1986, तो सही answer है, आपका यहां पर विकल्प नमबर C, राइट answer है, यहां पर 1981 आपका सही answer होगा, 1981 राइट answer है, बिल्कुल सही बहुत बढ़ियां, यहां पर अपनने देखें, बहुत ही मात्तपुन, question थे, लीलाधार जगुडी जी से संबंदित, तो कैसा लगा है, वीडियो कमेंट में जरूर बताएं, अगर आप चैनल पर पहली बार आएं, तो चैनल को सस्क्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को share करें, self-study classes आप डाउनलो कीजिए, और सरसा पब्लिकेशन का इमाला बस्तुनेस्ट प्रेशनी की एवोक है, तो आप इसको भी खरी सकते हैं, आज की वीडियो है बस इतना है, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिन